Hello guys, welcome my channel, myself Ashish from SMS Jaipur. और गाइस जब अपने हमारे next video is route of drug administration, ठीक है। तो गाइस अभी तक अपन एक बेसिक general pharmacology अपनी जो चल रही है वो बहुत general pharmacology में भी अपन काफ़ी जनरल चीज़ें पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। उसमें से एक और टॉपिक है that is route of drug administration, ठीक है। और इस टॉपिक के बाद मैं वापस चीज़ों को सारी कनेक्ट करूंगा और आपको वापस एक ओरिएंटेशन पाथ मिलेगा कि अपन ने क्या क्या कर लिया, अब अपन और आगे कैसे कैसे करने वाले, बड़ा मजा आएगा। जब मैं वो ओरिएंटेशन बताऊंगा ना वापस तो आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा छाला हो रहा है तो मैं थोड़ा धीरे बोलूंगा आज, है ना, मेरे दर्द हो रहा है, ठीक है। तो route of drug administration समझते हैं। देखो route of drug administration का मतलब क्या है भाई, आपको ड्रग देनी है, ठीक है। तो उसके बहुत तरीके अलग अलग जगह जहां से आप ड्रग दे सकते हो। बेसिकली फटाक से अगर दिमाग में आता है कि भाई अपन दवाई लेते कैसे, मुंह से लेते हैं ना, डायरेक्टली अपन ने कोई गोली ली खा ली। पर और भी बहुत तरीके दवाई लेने के, बताओ। कमर दर्द हो रहा है, ठीक है, तो एक बार के लिए अपन उस एरिया में लगा देते हैं। कहने का मतलब भाई route of drug administration दो तरह के हो सकते हैं। एक तो लोकल रूट, आपने डायरेक्टली वहीं पे लगा दिया दवाई, ठीक है ना। एक होता है सिस्टमिक रूट, ठीक है ना। <coughs> देखो अलग अलग अपन डिस्कस करेंगे, अब एक एक करके टॉपिक अपन डिस्कस करते जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले अपन लोकल रूट के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो लोकल रूट में पहला example topical route, of course भाई जिस जगह पे हो रही है प्रॉब्लम वहां पे लगा दो, ठीक है ना। तो टॉपिकल, समझना मेरी बात, <coughs> टॉपिकल रूट का एक होता है फॉर लोकल इफेक्ट, ठीक है। आपको सबसे इंपॉर्टेंट एक बात मेरी ध्यान रखना, इस टॉपिक के अंदर से MCQ आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, ज्यादा मतलब आने ही है, दो से तीन MCQ आने ही है। आप सेमेस्टर दे रहे होंगे वहां आएंगे, पीजी दे रहे होंगे वहां आएंगे, मेन यूनिवर्सिटी का पेपर भी दूंगा ना route of drug administration से, वहां पे भी एक या दो क्वेश्चन आपको दिखेंगे, ठीक है। तो टॉपिकल रूट की अगर अपन बात करें, और प्रैक्टिकल में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, वाइवा के अंदर भी, तो ये उस नजरिए से अच्छा टॉपिक है। बाकी बहुत ईजी टॉपिक है, तो आपको मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग ड्रग्स को ध्यान रखें, ठीक है ना। तो अगर टॉपिकल रूट की बात करें तो अब सोच के देखो ना क्या क्या दे सकते हैं, ठीक है। जैसे कि जनरली कोई स्किन इन्फेक्शन हो गए, है ना, तो स्किन इन्फेक्शन के अंदर अपन दे सकते हैं स्टेरॉइड्स दे सकते हैं, ठीक है ना, steroids in skin infection. Skin infection actually example दे तो जैसे सोरियासिस हो गया, ठीक है, लाइकन प्लेनस हो गया, ठीक है। इसके अंदर टॉपिकल रूट के अंदर आता है एक ऑक्यूलर रूट, ठीक है ना। ये तो जैसे हो गया क्यूटेनियस रूट, है ना। तो ऑक्यूलर रूट यानी आप एंटी ग्लोकोमा के ड्रग्स दे सकते हो, ठीक है, एंटी ग्लोकोमा ड्रग्स, ठीक है। ये क्या हो रहा है इसको, ठीक है। तीसरा, आ, आप सिर्फ बाहर से एक्सटर्नली नहीं इंटरनली भी, जैसे कि कोई ऐसी ड्रग जो क्या नहीं होती, एब्जॉर्ब नहीं होती, आपने म्यूको आपने गटक ली, ठीक है, वो एब्जॉर्ब नहीं हो रही इंटेस्टाइन में, इसका मतलब जो जीआई का म्यूकोजा है उस पर आप टॉपिकल एप्लीकेशन कर रहे हो, ठीक है ना। तो ये हो गया म्यूकोजल रूट, ये भी एक्चुअली एक टॉपिकल रूट के अंदर ही आएगा, ठीक है। जैसे सुक्रालफेट हो गया, वेनकोमाइसिन हो गया, ठीक है ना। तो सुक्रालफेट। फ्रेंड्स वैसे मैंने सारी चीजें ना नोट्स में लिख रखी है, आपको कुछ ना कुछ तो पढ़ना पड़ेगा ना नोट्स के लिए, है ना। तो वैसे तो मेरी हमेशा रिक्वेस्ट रहती है, हमेशा मतलब मैं रिकमेंड करता हूँ, रिक्वेस्ट तो क्या होता है, ऑफकोर्स मैंने नोट्स बनाए तो बेस्ट है, ठीक है, आशीष ने बनाए वही चीज़, मतलब वही ब्रांड काफ़ी है, लाइक आशीष कह रहे हैं वही बहुत है। तो नोट्स मैंने बनाए, अपने हाथ से बनाए, एक एक चीज़ ध्यान रख रख के बनाए, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएँगे। अदरवाइज आप कोई भी बुक देख रहे हो, कोई भी नोट्स पढ़ रहे हो, कोई भी कोचिंग देख रहे हो, वहाँ पे से भी आपको नोट्स मिल सकते हैं। बट इस वीडियो में एक एक चीज़ मैं लिख दूँ वो थोड़ा मुश्किल होता है, ये बात का ध्यान रखिए ना, ठीक है। ब्रोंकाई से भी आप दे सकते हो, जैसे कि हो गया सेल्ब्यूटामॉल, है ना, तो वो भी एक तरीके से टॉपिकल रूट ही हो गया, ठीक है। और कुछ, अ, इरिगेटिंग सॉल्यूशन जेली हो गया जो कि अपन यूरेथ्रा पे लगा रहे हैं, जैसे लिग्नोकेन हो गया, ठीक है, तो वो अपन को जब फोलीज डालना होता है तो अपन लिग्नोकेन यूज करते हैं, ठीक है ना। तो यूरेथ्रल, तो ये एक्चुअली उस एरिया पे लगाए जा रहे हैं जहाँ पे अपन को लोकल इफेक्ट चाहिए, so that is called topical route. Next local route के अंदर अगला है डीपर टिश्यूज, जैसे कि, जैसे कि अगर डीपर टिश्यू की अपन बात करें, जैसे कि कोई, जैसे ये तो मैंने टॉपिकल बता दिया कि ओवर ओवरव्यू अपर या तो म्यूकोजा की लेयर या स्किन की लेयर या यूरेथ्रा हो गया, ठीक है ना, ऐसा। लेकिन अगर और थोड़ा सा डीप जाने की कोशिश करें तो जैसे इंट्रा आर्टिकुलर, ठीक है ना, जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस के अंदर होता है, जैसे जोड़ों का दर्द हो रहा है, ठीक है, अपन को वहाँ स्टेरॉइड्स डालने हैं, ठीक है ना, तो उसके अंदर ये काम आता है स्टेरॉइड्स इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ठीक है। और एग्जांपल डीपर टिश्यू के, तो अपन एक्चुअली डायरेक्टली घुटनों के अंदर डायरेक्टली इंजेक्शन लगाते हैं स्टेरॉइड्स का, ठीक है ना, तो वहां पे इफेक्ट लाता है। तो देखा जाए तो वो लोकल इफेक्ट ही दे रहा है, इसलिए लोकल रूट हो गया, है ना। अगला हो गया इंट्राथिकल, भाई जैसे कि अपन, अपन को मान लो सब एरेक्नॉइड स्पेस में कोई ड्रग देनी है, है ना, जो तो अपन कहाँ से देते हैं, लंबर पंचर करते हैं, ठीक है ना, एनाटॉमी में पढ़ा है, लंबर पंचर करेंगे वहां से ड्रग डालेंगे, ठीक है। तो इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल हो गए एनेस्थेटिक एजेंट्स, ठीक है, एनेस्थीसिया देते हैं जो अपन, तो एनेस्थेटिक एजेंट्स, ठीक है। और एग्जाम्पल की अपन बात करें तो अमाइनोग्लाइकोसाइड, ये मैंने आपको बताया ना, एक क्या है ये, ये एंटीबायोटिक की कैटेगरी है, ठीक है ना, अमाइनोग्लाइकोसाइड। तो इस, ये एक्चुअली क्या होता है, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करती, तो अपन डायरेक्टली सब एरेक्नॉइड स्पेस में जाने की कोशिश करते हैं, तो इसे अपन कहते हैं इंट्राथीकल रूट, ठीक है। <coughs> रेट्रोबल्बार रूट मतलब रेट्रो यानी बिहाइंड, बल्बार यानी आई, आई बॉल, ठीक है ना, तो आंखों के पीछे कोई डालना है तो डायरेक्टली अपन ने इंजेक्शन वहां मार दिया। तो जैसे एग्जाम्पल वही हो गया स्टेरॉइड्स, ठीक है ना। तो आई बात समझ में तो ये एक्चुअली डीपर टिश्यू में दे रहे, बट लोकल इफेक्ट के लिए दे रहे, तो दैट इज लोकल रूट कहलाएगा। अगला इंट्रा आर्टेरियल, भाई समझो मेरी बात, कोई, अ, कैंसर सेल है या कोई ऐसा इन्फेक्शन है जो अपन चाहते कि उस एरिया तक ही जाए, तो अपन क्या करेंगे, आर्टरी के अंदर डाल देंगे। लेट्स से, अ, <coughs> आपने फीमोरल आर्टरी के अंदर एंटी कैंसर ड्रग डाल दी, तो अब वो जो ब्लड जहां जहां जा रहा है, ऑफकोर्स पीछे की तरफ नहीं जाएगा, तो आपका पूरा सिस्टमिक रूट बच गया। अब फीमोरल रूट से वो जहां जहां जाएगा उस उस एरिया में अपनी ड्रग लग पाएगी। तो एक्चुअली आपने लोकल इफेक्ट ही प्रोड्यूस किया आर्टरी के थ्रू, ठीक है ना। वही अगर आप वेन में डालो, सोचो वो मेरी बात, वेन में डालो तो कहाँ जाएगा, लास्ट में जाना उसने राइट एट्रियम में ही है, सुपीरियर वेना केवा इंफीरियर वेना केवा के थ्रू राइट एट्रियम में जाना है, और राइट एट्रियम से फिर वो पूरी बॉडी में जाएगा। तो एक्चुअली जो वेन्स होती है वो सिस्टमिक रूट में आती है, लेकिन जो आर्टरीज है क्योंकि वो वन साइड है, ठीक है ना, बाद में वेन्स में आएगा, तो जो आर्टरीज है वो एक्चुअली आ जाती है अभी लोकल रूट के अंदर, ठीक है। तो इसका एग्जांपल हो गया ऑफकोर्स एंटी कैंसर ड्रग्स अपन ने अगर दी तो, ठीक है ना, एंटी कैंसर। और आपको मालूम है एंजियोग्राफी के अंदर भी अपन यूज करते हैं, तो वो उसका भी एग्जाम्पल यही है कि इंट्रा आर्टेरियल रूट में अपन डाल रहे हैं। ग्रेट। तो अरे यार ये तो दिख ही नहीं रहा था, है ना, आया बात समझ में। तो इस तरीके से चीजें चल रही है। <coughs> ओके, आज अपनी पोजीशन थोड़ी अलग लग रही है ना चीजों की। हम्म, आज अपन ने एक बुक नहीं रखी। हम्म, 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 ठीक है। सिस्टमिक रूट समझने की कोशिश करते हैं। देखो सिस्टमिक रूट के अंदर बहुत सारी, अ, रूट्स है। सबसे पहला ओरल रूट, ठीक है। ओरल रूट में समझना, अ, ओरल रूट सबसे कॉमन रूट है, ठीक है, सिस्टमिक रूट के लिए। सिस्टमिक रूट का मतलब है कि पूरी बॉडी में फैल रही है वो, है ना। देखो हर रूट के मैं आपको एडवांटेजेस बताऊंगा, डिसएडवांटेजेस बताऊंगा, ड्रग्स बताऊंगा, ठीक है ना। एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस बोल दूंगा, ठीक है ना। तो अगर ओरल, ओरल रूट के एडवांटेज की बात करें तो भाई ये एक सेफेस्ट है, ठीक है ना। तो एक काम करते हैं, अगले पे बनाते हैं, ठीक है। आज यार थोड़ी गड़बड़ हो गई, आज इसकी हाइट अपनी नीचे हो गई, राइट। तो अगर अपन बात करें ओरल रूट की, ठीक है, तो अब अपन हाइट थोड़ी ऊपर कर दी ना, कैमरा को ऊपर रख दिया। <coughs> देखो ओरल रूट की अगर अपन बात करें, ठीक है, तो ये बहुत ओल्डेस्ट और कॉमनेस्ट है, ठीक है ना। अगर इसके एडवांटेजेस की अपन बात करें और डिसएडवांटेज, और अपन यहाँ पे बात करेंगे कौन सी ड्रग ली जाती है, ठीक है ना। तो इस तरीके से अपन पढ़ेंगे। यहाँ हो गया रूट, ठीक है। तो अब अपन डिस्कस करें ओरल। देखो एडवांटेज की बात करें तो आप वैसे सोचो भाई, इसमें कोई ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं कि आप कोई एक्सपर्ट होने चाहिए कि गोली लेने के, जैसे आपको इंजेक्शन लगाना है तो आप थोड़े एक्सपर्ट होने चाहिए, राइट, है ना। आपको कोई छोटा इंजेक्शन भी लगाना है तो थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए, ऐसे हर कोई नहीं लगा सकता। ओरल रूट में कोई इशू नहीं है, आपने टैबलेट ली खा ली, कैप्सूल ली खा ली, ग्रेट, सिरप लिया पी लिया, ठीक है ना। तो डायरेक्टली ओरल रूट से अपन दे रहे थे, ये सेफेस्ट है, एक तो चीपेस्ट है, बहुत सस्ता पड़ता है, कन्वीनियंट है, कोई इन्वेजिव नहीं है, नॉन इन्वेजिव है, नो एक्सपर्टीज, ठीक है, और पेनलेस है, डायरेक्टली गटका खत्म। डिसएडवांटेजेस की अगर बात करें तो एक्चुअली इसको इमरजेंसी में यूज नहीं कर सकते, क्योंकि यार बॉडी इंटेस्टाइन से ड्रग जाएगी, ठीक है, एब्जॉर्ब होगी तो टाइम लगेगा, तो आपको कोई सडन इफेक्ट देखना है तो इमरजेंसी के केस में ओरल रूट यूज नहीं किया जाता। तो कौन सा किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। साथ में ओरल रूट का एक डिसएडवांटेज है नोजिया वॉमिटिंग, भाई गोली लेने के बाद आपको उल्टी जैसा लग सकता है, ठीक है। अनकॉन्शियस पेशेंट में इसको नहीं दे सकते। एक है इसका एक फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म है, ये एक्चुअली इसका क्या मतलब होता है मैं आपको बाद में बताऊंगा, इसका एक अलग से टॉपिक पढ़ेंगे। वैसे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ भाई, कोई भी चीज जो इंटेस्टाइन से जा रही है ना, ये समझ लो लिवर या इंटेस्टाइन से पास हो रही है ना, अगर वो डायरेक्टली हार्ट पे तो नहीं पहुंच रही, भाई अपन को सिस्टमिक रूट का मतलब क्या है, अपन को एक बार हार्ट में चीजें पहुंचा देनी है, ड्रग हार्ट तक पहुंच जाए जिससे वो पूरी बॉडी में फैल सके। लेकिन इंटेस्टाइन क्या करेगी, सारी ड्रग लेती नहीं है, कुछ ड्रग छोड़ देती है, इसे कहते हैं फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, ठीक है ना। तो क्योंकि ओरल रूट है तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म एक इंपॉर्टेंट इश्यू है, इसका मतलब सारी ड्रग नहीं पहुंची ना बॉडी के अंदर, तो इसको अपना जो डोज है अपन को थोड़ा बढ़ाना पड़ता है। कहने का मतलब ये मैं आपको वैसे अच्छे से समझाऊंगा फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म क्या होता है, ठीक है ना।
उसके बाद वेरिएबल एब्जॉर्प्शन है। कैसे भाई? भाई ड्रग कैस किस नेचर की उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। कोई ड्रग ज्यादा एब्जॉर्ब हो जाएगी, कोई नहीं होगी, डिपेंड करता है खाना खाया कि नहीं, लिपिड सॉल्युबिलिटी है कि नहीं, डाइजेस्टिव एंजाइम पे डिपेंड करता है। तो वेरिएबल एब्जॉर्प्शन है। ड्रग की अपन बात करें तो इसमें आपसे कोई नहीं पूछ लेगा, मोस्टली सारी जो ड्रग होती है वो ओरल रूट से ली जाती है, मतलब बहुत ज्यादातर ड्रग ओरल रूट से दी जाती है। नेक्स्ट अपन बात करेंगे सबलिंगुअल, इसको बक्कल रूट भी कहते हैं। भाई सबलिंगुअल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रूट है, इमरजेंसी में आपको हर जगह देखने को मिलेगा। <coughs> सबलिंगुअल मतलब आपने गोली ली, ठीक है, या कोई भी दवाई ली, उसको जीभ के नीचे रख लिया और डायरेक्टली वो एब्जॉर्ब हो गई और सीधा सुपीरियर वेना केवा में पहुंच गई। समझ गए मेरी बात? या फिर आपने उस ड्रग को क्रश किया और पूरे चीक वीक से फैला दिया जिससे जल्दी से जल्दी एब्जॉर्ब हो जाए। तो इसके एडवांटेजेस क्या है? एक तो कोई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं है, ठीक है ना, ये जो यहाँ प्रॉब्लम थी वो यहाँ नहीं है। क्यों? क्योंकि इंटेस्टाइन में नहीं गई, वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब हो गई, सुपीरियर वेना केवा में आ गई और हार्ट में आकर सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुंच गई। ग्रेट, इसका फास्टर इफेक्ट है, ठीक है। और अगर असर दिख गया दवाई का तो आप चाहो तो उसको थूक भी सकते हो, भाई आपको दिख गया इसका असर हो रहा है इस दवाई का और जितना जरूरत है उतना इफेक्ट आ चुका है, उसको थूक दो और फिर चीजें कर सकते हो। समझ गए मेरी बात? डिसएडवांटेज की अपन बात करें तो ऑफकोर्स यार आ, ये जीभ के थ्रू ले रहे, मुंह के थ्रू ले रहे तो दांत खराब हो सकते हैं, तो टूथ डिस्कलरेशन या डीके हो सकता है। साथ में अगर दवाई असर कर गई है, कुछ रिएक्शन आ गया, ठीक है ना, एडवर्स रिएक्शन आ गया, तो सीधा कार्डियक साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, क्योंकि कोई मेटा बीच में कोई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म था नहीं, तो सीधा कार्डियक साइड इफेक्ट देखने को मिलेगी। इसके एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एनटीजी है ना, अगला आईडीएन, आईडीएन की फुल फॉर्म आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, ठीक है, एनटीजी यानी नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है। अगला बुप्रीनॉर्फिन, बुप्रीनॉर्फिन, ठीक है। अगला निफिडिपिन। ये जो ड्रग्स है ना, ये मैं आपको बहुत अच्छे से याद करा दूंगा। एक बार के लिए इनको रख लो, हल्का हल्का दिमाग में रख लो, बहुत है। पूरी जब अपन सिस्टमिक Pharmacology करेंगे, general pharmacology के बाद एएनएस और एएनएस के बाद करेंगे सिस्टमिक Pharmacology, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि ओ हाँ ये यहाँ पढ़ा था, तो लिंक होने लगेगी। मेरी जिम्मेदारी है आप लोगों को बेस्ट बनाना। आप लोग ऑलरेडी बेस्ट हो, MBBS में आने वाला बच्चा इंटेलिजेंट ही होता है। ऑलमोस्ट सारे बच्चे जो MBBS में वो अपनी क्लास के टॉपर रहे हुए ट्वेल्थ क्लास तक। ग्रेट। तो ये एक टीचर की जिम्मेदारी बनती है कि उसको निखारना, ठीक है, वो गधा नहीं है, टीचर गधा है जो उसको सब्जेक्ट को इंटरेस्टिंग नहीं बना पा रहा। ग्रेट। तो मेरी जिम्मेदारी है मैं आपको सब चीजें बता दूंगा टाइम आने पे। अभी आप एक बार के लिए इसको याद कर लो, कोशिश करो याद करने की, है ना। उसके बाद जब अपन क्लास पढ़ेंगे ना, कैटेगरी पढ़ेंगे ड्रग की, तब आपको धीरे धीरे चीजें याद होती जाएगी। अगला है देखो, एक तो हो गया सबलिंगुअल, एक अपन ने ओरल पढ़ लिया, ठीक है, उसके बाद सबलिंगुअल बकल पढ़ा, अब अपन पढ़ेंगे रेक्टल रूट, ठीक है ना। रेक्टल यानी डायरेक्टली अपन रेक्टम में डाल रहे हैं, तो रेक्टम में डालते एक सपोजिटरी के नाम से फॉर्म में रहती है ड्रग, मतलब एक बुलेट शेप स्ट्रक्चर होता है, उसमें ड्रग होती है, उसको अपन रेक्टम में इंसर्ट करते हैं, ठीक है ना। तो मेरी बात समझना, इसके एडवांटेजेस क्या है भाई। <coughs> रेक्टम के अंदर मैंने आपको बताया एक पोर्टोसिस्टमिक शंट होता है, मैंने नहीं बताया, एनाटॉमी में अपन पढ़ते हैं, पोर्टोसिस्टमिक शंट है। तो आधी ड्रग जो है वो तो इंफीरियर वेना केवा तक चली जाएगी, है ना, और पर आधी ड्रग लिवर के थ्रू जाएगी। तो कहने का मतलब इसके अंदर fifty percent lesser first पास मेटाबॉलिज्म है, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म बिल्कुल नहीं था और यहाँ पे पूरा पूरा फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, यहाँ पे 50% लेसर फर्स्ट पास, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म है, है ना। और समझना, साथ में आप ऐसी ड्रग दे सकते हो जो इरिटेंट है, ठीक है ना, अनप्लेजेंट है, भाई आपको टेस्ट में नोजिया वॉमिटिंग हो जाती है वो ड्रग लेती है, ठीक है ना, सबलिंगुअली नहीं ले सकते क्योंकि जीभ पे हल्का टेस्ट तो रहेगा, तो ऐसी ड्रग जो अनप्लेजेंट है, इरिटेंट है, वो भी दे सकते हो। बट <coughs> डिसएडवांटेज क्या है, सबसे पहला डिसएडवांटेज ये बहुत एम्ब्रेसिंग है, मतलब इंसान को आप कहोगे कि आपके रेक्टम के अंदर हमें ये, अ, ड्रग इंसर्ट करनी है तो उसको थोड़ा सा लाइक समझ लो, तो ये कहीं ना कहीं इनकन्वीनियंट है, है ना, नहीं एक्सेप्ट नहीं करता जनरली पेशेंट, इतना आसानी से नहीं करता। यहाँ पे भी एब्जॉर्प्शन है वो वेरिएबल है, क्यों? क्योंकि फीकल मैटर के अकॉर्डिंग है, भाई कहीं पे फीकल मैटर है कहीं नहीं है, तो वेरिएबल एब्जॉर्प्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। And of course 50% lesser first pass metabolism है इसका, लेकिन 50% तो है, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। साथ में अगर ड्रग असर कर गई तो इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगा, यहाँ पे कार्डियक साइड इफेक्ट देखने को मिल रहे थे, ठीक है। ड्रग के एग्जाम्पल बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, डायजेपेम, ठीक है। ये जो ड्रग है ये अपन एक्चुअली, अ, जो बच्चों को सीजर्स आते हैं ना, तान आती है, उसके अंदर देते हैं, ठीक है। और यहाँ तक कि पैरासीटामोल की सपोजिटरी भी आती है, ठीक है, वो भी दे सकते हैं, जनरली यूज नहीं होती। डायजेपेम बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट बात करते हैं, तीन अपन ने पढ़ लिए, ठीक है। अगला ट्रांसडर्मल पैच, देख ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज है भाई। जैसे मान लो आपको मोशन सिकनेस का प्रॉब्लम है, वैसे बहुत सारे इसके अंदर भी पैच आते हैं, देखो तो क्या होता है भाई, जब इंसान बार बार गोली लेना पसंद नहीं करता, ठीक है ना, तो अपन पैच लगा देते हैं भाई, किसी को कंटिन्यूसली ड्रग चाहिए, ठीक है, सेम डोज में कॉन्स्टेंटली ड्रग जा रही है सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर, ठीक है ना। तो एक्चुअली ट्रांसडर्मल पैच क्या है, these are the devices in the form of adhesive patches, ये चिपक जाते हैं, है ना, यहाँ जैसे हाथ पे लगा दिया, ठीक है, यहाँ नहीं लगाते, अपर आर्म पे लगा दिया, चेस्ट पे लगा दिया, एब्डोमेन पे लगा दिया, इनको अपन चिपका देते, बैक पे लगा दिया, ग्लूटियस रीजन पे लगा दिया, बटॉक्स पे लगा दिया, ठीक है, और वो अलग अलग शेप साइज के आते हैं, वो चिपका देते हैं, और उससे क्या होता है, ड्रग जो है वो डिफ्यूजन के थ्रू कांस्टेंट रेट पे सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाती रहती है थ्रू स्किन। समझे मेरी बात? देखो मैं समझाता हूँ। लेट से ये स्किन है, ठीक है, ये स्किन है, ठीक है ना, और ये स्किन हो गई और ये कैपिलरीज हो गई, ठीक है ना, ये जैसे स्किन है और यहाँ मैं कैपिलरीज बना रहा हूँ, ठीक है, तो ये स्किन हो गई, कैपिलरीज हो गई, ठीक है ना। अब समझना क्या हो रहा है, वैसे ये पार नहीं करता, ठीक है ना, तो स्किन हो गई, कैपिलरीज हो गई। अब देखो इसके ऊपर अपन क्या करते हैं, स्किन के ऊपर लगाते थे एक पैच, ठीक है ना, तो ये मैंने लगा दिया एक पैच। अब ये पैच को समझना ये क्या है पैच, इस पैच के ऊपर एक होती है फिल्म, ठीक है ना, जिससे ड्रग खराब ना हो, उसकी क्वालिटी खराब ना हो, तो ये एक फिल्म है, ठीक है, जो ड्रग को डिग्रेड नहीं होने देती। और यहाँ पे है अपनी ड्रग, यहाँ है अपनी ड्रग, ठीक है, इसके अंदर ड्रग है और ये एक माइक्रोपोर मेम्ब्रेन है, ठीक है ना, ये एक लेयर है, है ना, माइक्रोपोर मेम्ब्रेन। इसके अंदर ये क्या करती है, ड्रग को एक कांस्टेंट रेट पे जाने देती है, ठीक है। तो जो ड्रग है वो इस माइक्रोपोर मेम्ब्रेन से अंदर जाती रहती है एक कांस्टेंट रेट पे, ठीक है। और ये तो एडिसिव टेप है, ठीक है ना, ये जो रीजन है ये यहाँ ये चिप, चिपकाने के लिए है ना, ये एडिसिव टेप है, ठीक है। तो ये हो गई बैकफिल्म, ठीक है, ये हो गया ड्रग रिजर्वायर, ठीक है, ये हो गई माइक्रोपोर मेम्ब्रेन, ठीक है, ये हो गई एडिसिव लेयर, ठीक है, ये एक एडिसिव लेयर हो गई। और उसके बाद ऑफकोर्स ये हो गई अपनी स्किन, ठीक है, ये कैपिलरीज, और इस तरीके से डोज जाती रहती है। तो ये जो ड्रग रिजर्वायर है ये अलग-अलग रेट के हो सकते हैं, करीब करीब 0.2 से लेकर 0.4 एम एम के हो सकते हैं, और इसके अकॉर्डिंग इसमें ड्रग भर दी जाती है और इस तरीके से ड्रग जाती रहती है, है ना। <coughs> बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, सुन के कितना इंटरेस्ट लग रहा है ना। इसके एडवांटेज देखो, इसके एडवांटेज बहुत ज्यादा है। क्या कि आपको बार बार दवाई नहीं लेनी पड़ रही, इसके लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है, ठीक है ना, लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है, मतलब स्लो एक्टिंग है, शांति से करती रहेगी अपना काम, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर डिसएडवांटेज की बात करें तो पहली बात क्यों, हम्म, यार इसमें स्पेस का मोबाइल में बहुत चक्कर है, मैं वापस बताता हूँ इनहेलेशन, ठीक है ना, ध्यान से समझना। देखो इनहेलेशन के अंदर क्या है, अपना फिफ्थ अपने पढ़े इनहेलेशन। भाई आपने डायरेक्टली ना जो ड्रग है वो सीधा एल्वियोलाई पे पहुंचा, इसका दूसरा नाम है पल्मोनरी, ठीक है ना। तो इसके इस, इसके एडवांटेज देखो बहुत है, जैसे सबलिंगुअल का था वैसे सेम टू सेम एडवांटेज है। पहला तो रैपिड एक्शन, भाई आपने एल्वियोलाई पे पहुंचाई, सीधी अपने सिस्टमिक रूट के अंदर पहुंच गई ड्रग, तो वेरी रैपिड एक्शन। दूसरा भाई आपने ड्रग ली, आप मानो नेबुलाइजर हटा दे रहे हो, आप ड्रग हटा दे रहे हो, ठीक है, वो बंदा इंस्पायर अब एक्सपायर कर देगा वो ड्रग, बाहर निकाल देगा ब्रीदिंग के साथ साथ, तो एक्चुअली अपन कंट्रोल्ड एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, ठीक है ना भाई, अपने जब चाहे जब ड्रग दे रहे, जब चाहे जब हटा दे रहे, जिससे अपन कंट्रोल कर सके उस ड्रग को। सबलिंगुअल में भी ये था, आपका डिजायर्ड इफेक्ट आया, आप थूक दो ड्रग को, रैपिड एक्शन भी है। इसके डिसएडवांटेजेस समझना, इसमें आप इरिटेंट वेपर नहीं दे सकते, ठीक है ना, क्योंकि अगर इरिटेंट वेपर दी तो इन्फ्लेमेशन हो सकता है, ब्रोंकोस्पाज्म हो सकता है, तो इरिटेंट वेपर नहीं दे सकते। इरिटेंट के इरिटेंट के लिए अपन जनरली, एक तो जनरली नहीं है, अपन ने अभी अभी तक जितना पढ़ा उसमें रेक्टल रूट देता है, मैं आपको पेरेंटल रूट बताऊंगा तब आप अपन देखेंगे इरिटेंट के बारे में और ज्यादा, ठीक है ना। और इसके एग्जाम्पल देखना, बहुत कॉमन एग्जाम्पल जनरल एनेस्थीसिया, ठीक है ना, जनरल एनेस्थीसिया अपन इनहेलेशन से भी करते हैं, ठीक है। दूसरा इंसुलिन, आजकल डायबिटिक पेशेंट के लिए इंसुलिन आया है, एफ्रेजा के नाम से आता है, इसको डायरेक्टली इनहेल कर लो, ठीक है। ब्रोंकियल अस्थमा का अटैक आया, ठीक है, साल्बुटामोल लेते हैं फटाफट अपन, है ना, ठीक है, साल्बुटामोल लिया। और सीओपीडी के अंदर अपन एंटीकोलिनर्जिक्स लेते हैं, ठीक है ना, एंटीकोलिनर्जिक्स, ठीक है ना। मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ इसलिए ड्रग को मैं बार बार छेड़ना नहीं चाह रहा, क्योंकि मैं चीजों को कॉम्प्लेक्स नहीं करना चाह रहा।
At the end of pharmacology you will be the star of your class, ठीक है ना, ये मेरी जिम्मेदारी है। आप हीरो बना के भेजना, pharmacology के अंदर टॉपर बना देना, ये मेरा काम है। तो भरोसा रख के चलते चलेंगे, ठीक है ना। मैं सब कुछ एक बार में बोल दूँगा तो फिर सब रायता फैल जाएगा। जनरल फार्म, जनरल हर सब्जेक्ट का जनरल टॉपिक पढ़ाना इसलिए इतना डिफिकल्ट है क्योंकि एक तो बेसिक स्ट्रॉन्ग देने, साथ में उसके अंदर पूरी, पूरा सब्जेक्ट कवर हो जाता है, तो आप इतना वाइड नहीं कर सकते चीजों को, बट धीरे धीरे चीजें समझ में आ जाएगी, ठीक है। अगला है नेजल। देखो नाक से आपने दिया, इसका ये मतलब नहीं कि इनहेलेशन के लिए काम है, नेजल रूट के लिए भी काम आ सकता है। एक होता है नेजल रूट, एक होता है इनहेलेशन रूट। इनहेलेशन मतलब आपने ड्रग को सीधा बहुत गहराई से सांस लेके वहाँ तक पहुँचाया, कहाँ तक, <coughs> लंग्स तक। बट नेजल के अंदर क्या होता है भाई, इसके अंदर तो एक्चुअली वेपर्स होती है जो कि ले ली, नेजल के अंदर एक्चुअली लिक्विड होता है। देखना नेजल रूट के फायदे क्या है भाई, इस रूट से इसके एडवांटेज क्या है, पहली बात तो वही रैपिड एब्जॉर्प्शन, फास्टर इफेक्ट, ठीक है। एक सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, it bypass blood brain barrier. भाई आपको ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस ही नहीं करना पड़ रहा। सिस्टमिक रूट में अगर आपको ब्रेन तक कोई ड्रग पहुंचानी है तो आपको ब्लड ब्रेन बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपन ब्लड ब्रेन बैरियर को बाईपास कर दे रहे, ठीक है ना। और वहाँ पे भी अपन ने ये किया था, अमाइनोग्लाइकोसाइड जो है, ठीक है, वो डायरेक्टली अपन ने कहाँ दे देता, लंबर पंचर करके सब रेक्नोइड स्पेस में, that is intrathecal route. But उससे क्या होगा, एक लोकल इफेक्ट आएगा, इससे पूरा सिस्टमिक इफेक्ट आ जाएगा नेजल से, ठीक है ना। इसको बहुत आसान है लेना, ठीक है ना। इसके स्प्रे आते हैं, कभी देखना, मैं फोटो लगा दूँगा, इसके स्प्रे आते हैं, इसको ऐसे पकड़ते, ठीक है, वही ऐसे, अ, आई ड्रॉप की तरह बॉटल होती है, इसको यूँ प्रेस करते और स्प्रे रिलीज होता है, नाक के अंदर रहता है और वो उसका जो लिक्विड फॉर्म है वो एब्जॉर्ब हो जाता है और सीधा ब्रेन तक पहुँच जाता है, ठीक है। कोई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं है, ठीक है ना भाई। कैसे इंटेस्टाइन और लिवर बीच में आया ही नहीं तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होना ही नहीं, ठीक है ना। और ब्लड ब्रेन बैरियर को भी आराम से पार कर लेते, ठीक है। और ये पेप्टाइड्स के लिए काफी यूज किया जाता है, पेप्टाइड जो कैटेगरी होती है ड्रग की उसके लिए। डिसएडवांटेज की अगर अपन बात करें तो अपन को पोटेंट ड्रग देनी पड़ेगी, कि पोटेंट मतलब जो कम डोज देने पे बहुत अच्छा इफेक्ट दिखाए, क्योंकि आप स्प्रे कितना करोगे, ऐसा तो नहीं पूरी नाक भर दोगे तो पानी टपक जाएगा सारा, गिरी जाएगी ड्रग, तो आप एक लेवल तक ही स्प्रे कर सकते हो। तो ऐसी ड्रग जो कम डोज में भी काफी अच्छा इफेक्ट दिखाए, पोटेंट ड्रग होनी चाहिए, ठीक है। और ऑफकोर्स इसका एक और डिसएडवांटेज है वेरिएबल एब्जॉर्प्शन, है ना, ये होगा, और पोटेंट ड्रग होनी चाहिए, ये भी इसका डिसएडवांटेज है। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, डेस्मोप्रेसिन, ठीक है, desmopressin G N R H, G N R H agonist, calcitonin और फेंटानिल, ये अपन जनरली नेजल रूट से देते हैं, ठीक है। जब अपन पढ़ेंगे सिस्टमिक तो मैं आपको वापस सारी कैटेगरीज बताऊँगा, आपका काम आराम से हो जाएगा, ठीक है। लास्ट पेरेंट्रल, पेरेंट्रल रूट को अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेरे मोबाइल में स्पेस नहीं है तो मतलब वीडियो बड़ी नहीं हो सकती, मैं इसको स्पेस को खाली करूँगा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन पेरेंट्रल कंप्लीट करेंगे और उसके बाद मैं आपको एक पूरा ओरिएंटेशन दूँगा अपन ने क्या पढ़ा, अब अपन नेक्स्ट कैसे चलने वाले, ठीक है। और एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम यार ये होता जा रहा है कि ना धीरे धीरे यार पढ़ाई पढ़ाना छूटता जा रहा है। आ, मतलब अब पहले ऐसा था कि मुझे सब सपोर्ट करते थे पढ़ाने के लिए, अब पापा और माँ और ऑलमोस्ट सारी मेरे घर के जितने भी लोग हैं, मम्मी पापा ही है वैसे ही, है ना, तो वो लोग अभी आजकल डांटते हैं कि मैं नहीं पढ़ा हूँ यूट्यूब पे। ऑफकोर्स यार उनकी बात सही है, क्योंकि अब मेरी इंटर्नशिप शुरू हो गई, ठीक है ना, मुझे इंटर्नशिप देखना, ऑफकोर्स नीट पीजी देखना, क्लास में ऑफकोर्स बच्चे अठारह अठारह घंटे पढ़ते हैं यार नीट पीजी के लिए, ठीक है, तो उनको कॉम्पीट कर पाना, क्योंकि एक एक वीडियो में मेरे को बहुत टाइम लगता है, तो एनीवेज ऐसा है, तो अब कोई सपोर्ट भी नहीं कर रहा, तो थोड़ा सा आजकल उदास उदास फील करता हूँ यार कि क्या है, और मैं पढ़ाना छोड़ना नहीं चाहता, मुझे पढ़ाना बहुत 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 पसंद है। मैं पापा को बोलता हूँ पापा ठीक है ना मैं पढ़ा रहा हूँ, पढ़ा भी रहा हूँ, पढ़ भी लूँगा। पापा बोले क्या तो पढ़ लेगा, पापा को ये भी पता है यूट्यूब से कोई पैसे तो आते हैं नहीं, यूट्यूब चोर है, मैं क्या बोलूँ, मतलब यूट्यूब पैसे ही नहीं देता है और कोई मतलब नहीं है। और वैसे भी देखा जाए तो ऐसा करियर भी इसको शायद नहीं ले सकते, पता नहीं है, डॉक्टर तो बनना ही है ऑफकोर्स, पीजी तो अपन करेंगी। हम्म, पापा मुझे कहते हैं कि यार अब क्योंकि क्यों, एक तो सबसे इम्पोर्टेंट उनको दिखता है कि ये बंदा मेहनत तो पूरी कर रहा है, ठीक है, पर मैं थोड़ा सा एथिकली चलता हूँ भाई। आ, ऐसा है कि मैंने चार साल पढ़ाया अभी यूट्यूब पे, ठीक है, इतने टाइम में एक लाख सब्सक्राइबर भी ना होना, एट प्रेजेंट अपने सब्सक्राइबर एटी सिक्स थाउजेंड है ना, एक लाख भी ना होना बहुत बड़ी बात है। वो होंगे भी नहीं, क्यों? क्योंकि शेयर होता नहीं चैनल, और मतलब होता जनरली चैनल कैसे चलते हैं, लेट्स से एक टॉपिक है, ठीक है ना, एक टॉपिक है, आ, मैं फिजियोलॉजी के हिसाब से बताता हूँ क्योंकि अब आप लोग पढ़ के आए हो ना फिजियोलॉजी, जैसे एंडोक्राइन फिजियोलॉजी है भाई, एंडोक्राइन फिजियोलॉजी में मान लो करीब करीब पच्चीस टॉपिक है, और आप मुझे भी मालूम है, बच्चे को भी मालूम है, बच्चे को तो नहीं मालूम, मुझे मालूम है, टीचर को मालूम है कि मेनली पांच टॉपिक आएंगे, है ना। तो जो चैनल ये पांच ही टॉपिक पढ़ाएंगे और फिर अगले चैप्टर पे स्विच कर जाएंगे, सारी ट्रेंडिंग वीडियोस डाल देंगे, वो तो जल्दी ग्रो कर जाते। अब मैं कब, मेरे को पापा ये कहते तू भी ऐसे क्यों नहीं करता, मैंने कहा मैं ये नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि मैं ये चाहता हूँ जो मुझसे पढ़े उसको चीजें आए। आज तुम पांच टॉपिक पढ़, पढ़ा दोगे तो यूट्यूबर ने तो कमा लिया, क्योंकि चैनल चल जाएगा, सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे, ट्रेंडिंग स्पॉन्सरशिप आ जाएगी, सब चल जाएगा उसका, फटाफट सब्जेक्ट स्विच करेगा, चैप्टर स्विच करेगा और ट्रेंडिंग टॉपिक पढ़ाता रहेगा। मैं हमेशा से चाहता था कि मैं सारा पढ़ाऊँ, क्यों? क्योंकि अगर कोई मुझ पे पढ़, मुझसे पढ़ रहा है तो मेरी पूरी जिम्मेदारी है कि कल को उसको दिक्कत ना आए। भाई मैंने फाइनल ईयर पूरा पढ़ लिया, ठीक है, एंडोक्राइन मैंने मेडिसिन पढ़ ली, सर्जरी पढ़ ली, gynae, paediatrics, anaesthesia, dermatology, radiology सब पढ़ लिया। मुझे सब पता चलता है कि आप लोगों को आज के टाइम पे ये चीज़ आना जरूरी है। ये पच्चीस टॉपिक आज सिर्फ पांच टॉपिक कर लोगे तो उससे नहीं चलती चीजें, बाद में बहुत परेशान होंगे। अब मैं पापा को ये चीज़ समझाता हूँ तो पापा कहता है अरे बाद में वो परेशान होंगे तो फिर वो बाद में देखना, भाई तेरा तो कुछ नहीं हो रहा ना, शेयर वो करने नहीं। अब मैंने कहा उससे क्या मतलब है, भले ही दस को पढ़ाऊंगा पर दस को इतना अच्छा पढ़ाऊंगा कि टॉप करेंगे, और करते भी है, रिजल्ट आता है, दिखता है। मैं इंस्टाग्राम पे लगाता रहता हूँ, वैसे कम लगाता हूँ, मेरे को टाइम नहीं रहता, बट आपको दिखेगा। आप अपने सीनियर से पूछोगे तो वो टॉपर जो होगा वो मेरे से पढ़ा होगा। इतनी मेरे को, मैं इतनी नाइन्टी नाइन परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि ऑलमोस्ट हर कॉलेज से टॉपर मुझसे पढ़ता है, ठीक है।
अब पापा ये बात मानते नहीं, पापा कहते तू भी ट्रेंडिंग तरीके से पढ़ा दे तो, तो कुछ ये भी चले, तो फिर तो करने की थोड़ी सी परमिशन भी दे, वरना तो सपोर्ट करते नहीं। और मैं ये पढ़ाना, मैं मैं बोलता हूँ अगर मैं पढ़ाऊँगा तो सब पढ़ाऊँगा। फिर पापा कहते हैं कि Video को पेमेंट में रख दिया कर, है ना, नोट्स को पेड रखता है थोड़े। तो मैंने कहा Video को पेमेंट में करता हूँ तो लोग बोलने, बच्चे बोलने लग जाते कि क्या सर आप तो पैसे ले रहे हो, ये वो पता नहीं। और जबकि ना सारे कोचिंग वाले अभी जैसे Pharmacology हो गया, बड़े बड़े अच्छे अच्छे टीचर सत्ताईस सत्ताईस हज़ार के कोर्स दे रहे, सत्ताईस हज़ार के, कुछ नहीं तो आठ हज़ार तो एवरेज प्राइस है हर कोचिंग पे। आ, मैं अगर एक हज़ार भी कर दूँ तो पूरी दुनिया हिल जाए। <laughs> बच्चे बोले ये क्या तरीका है। एनीवेज, तो मैं कोशिश करूँगा यूट्यूब पर रहने की। हालांकि मैंने पापा को बोला है कि ना पापा, मैं जैसे इंटर्नशिप रहती है तो लेट से दोपहर के दो बजे तक इंटर्नशिप रहती है, दो से चार मैं थोड़ा सा सो जाऊँगा इंटर्नशिप से आने के बाद, और चार बजे से लेकर के बारह एक बजे तक मैं पढ़ लूँगा, है ना, ठीक है, बारह बारह चार बजे से लेकर रात के एक बजे तक मैं लाइब्रेरी में पढ़ लूँगा, ठीक है। तो पापा को कह रहा हूँ मैं ऐसा कर सकता हूँ, है ना। तो ये मैं करूँगा मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। सैटरडे को मैं क्या करूँगा, वही इंटर्नशिप करूँगा, सोऊंगा, और इस टाइम पे थोड़ा सा यूट्यूब और इसमें जो भी चीज़ें रहती है एप्लीकेशन और थोड़ा सा टीम वीम को मैनेज कर लूँगा। और संडे को होगा उस दिन, क्योंकि इंटर्नशिप तो है नहीं, है ना, और सिर्फ दो घंटे सोऊंगा, बाकी पूरा दिन है मेरे पास। संडे को मैं Pharmacology पढ़ा दूंगा। मैं पापा को कहता हूँ, पापा कहते हैं ऐसे तो कैसे होगा, उनकी बात सही भी है, तो चार से एक पढ़ेगा, पूरी क्लास सातों दिन पढ़ रही है, और चार से एक में कौन से मैं कोई हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ पढ़ूंगा। तो इन दोनों तो काफ़ी अकेले हैं आशीष, क्योंकि कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, जिसको देखो डांटता है, यूट्यूब बंद कर दे, पढ़ाई में ध्यान दे, नीट पीजी आ रहा है, ये वो। हम्म, तो फिर पैसे भी नहीं है of course, no doubt, but still थोड़े पैसे तो मैं रखता हूँ नोट्स वोट्स, क्योंकि मेरे को मालूम है अगला बच्चा गुस्सा करे तो गुस्सा करे, मैं क्या करूँ इस चीज़ के अंदर, मैं मेरे को टीम भी मैनेज करनी है, मेरे को एप्लीकेशन के भी खर्चे निकालने होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है जो दिखती भी नहीं है अपन को। बुक भी अगर देनी है सबको तो सबके पीछे बहुत पैसे लगते हैं। भाई मेरा कोई बैकग्राउंड भी ऐसा नहीं है, मैं तो बहुत बहुत छोटे घर से आता हूँ, मैं कोई पैसे वैसे थोड़ी ना मेरे पास, पैसे ही होते तो स्टूडियो नहीं बना लिया होता अब तक, ऐसे पढ़ा रहा होता क्या बुक मोबाइल को कैमरे को ऊपर रख के, कभी स्पेस ख़त्म हो जाती है, कभी कुछ हो जाता है, है ना। और ऐसा और ऐसा भी कभी नहीं होगा कि आशीष सिर्फ ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग टॉपिक पढ़ाए। आशीष पढ़ाएगा, अच्छे से पढ़ाएगा, पूरा पढ़ाएगा, खुश होकर पढ़ाएगा, भले ही एक एक हज़ार बच्चे ना देखे, हज़ार में से भले ही पाँच या दस बच्चे देखे, पर वो दस बच्चे कभी लाइफ में दुखी नहीं होंगे। मुझे आगे चार साल जाके, चार साल या पाँच साल पढ़ने के बाद भी वो लोग याद रखेंगे कि इसने वो टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ाया था, इस वजह से आज चीज़ें बहुत आसान होती जा रही है। वरना ये वही लोग हैं जो तुम लोग अभी तो ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग पढ़ लेते हो, तुमको कुछ पता नहीं चलता, क्योंकि तुम छोटे हो ना, तुम में कहाँ अक्कल है। मैं भी तुम्हारी जितना था, मेरे में भी अक्कल नहीं थी, कोई चीज़ नहीं पहली बार पढ़ रहे तो कहाँ से अक्कल आएगी। तो तुम्हें तो जो पढ़ा दो तुम लोग वाह भाई वाह, तुम देखा जाए ना तो बच्चे सबसे ज़्यादा गधे होते हैं, उनको समझ ही नहीं है कि कौन इंसान कितना अच्छा कंटेंट पढ़ा रहा है। कोई भी इंसान आएगा, लेट से कोई एनाटॉमी पढ़ा रहा है, कुछ भी कुछ भी कर रहा होगा, तुम ओ भाई वाह भाई पास हो गए, अबे यार। और मैंने पूरे कोई बायोकेमिस्ट्री पढ़ाएगा पास हो गया, तुम गधे हो। मैं फिजियोलॉजी पढ़ाया, एक एक चीज़ पढ़ाई, गाइटन के लेवल पे पढ़ाई, स्टैंडर्ड से स्टैंडर्ड कंटेंट पढ़ाया, दिन रात काम किया। तुमने पढ़ा है फिजियोलॉजी मुझसे ना, तब जाके भी अपने कोई सब्सक्राइबर नहीं है। एनाटॉमी के अंदर अगर कुछ भी ऐसे ही पढ़ा दिया पढ़ा दिया, मेरे हो जाता है आराम से पाँच दस लाख पाँच लाख सब्सक्राइबर कर देता मैं। बायोकेमिस्ट्री कुछ भी पढ़ा तो पाँच लाख सब्सक्राइबर, ऐसे नहीं मैं कुछ भी नहीं पढ़ाता, यही तो दिक्कत है। मुझे सारे अब घर वाले कहते हैं, मेरे दोस्त कहते हैं, मेरे बैचमेट कहते हैं, भाई अब चलना पड़ता है दुनिया के साथ जैसा रीत है। अब मैंने कहा दुनिया गई भाड़ में, यूट्यूब मेरा चैनल है, मेरी कम्युनिटी है और मेरे स्टूडेंट्स है, तो मैं मेरे अकॉर्डिंग चीज़ों को लेके चलूँगा। और मैं हमेशा मानता हूँ मैं पढ़ाऊँगा तो अच्छे से पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो कोशिश तो ये है कि अपन पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे। और ऑफकोर्स ऐसा मत सोचना कि मैं यूट्यूब नहीं पढ़ाऊँगा, ये बंद कर दूंगा नीट पीजी के चक्कर में। मैं दस चीज़ें अपनी बंद कर सकता हूँ ना, घूमना बंद कर दूंगा, मूवी देखना बंद कर दूंगा, सब कुछ बंद कर दूंगा, लेकिन पीजी और यूट्यूब दोनों पे पूरा पूरा फोकस करूँगा, ठीक है। अच्छा, कुछ लोगों को लग रहा होगा यूट्यूब पे पढ़ा रहे हो तो भी तो पीजी की तैयारी हो रही होगी। <laughs> ऐसा नहीं होता, नॉनसेंस। एक वीडियो बनाने में मुझे चार से पाँच घंटे लगते हैं। सारा कोचिंग का मटेरियल भी देखता हूँ, ये भी देखता हूँ क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं एग्जाम में, प्रीवियस ईयर के पेपर चेक करता हूँ, अलग अलग यूनिवर्सिटी देखता हूँ, फिर स्टैंडर्ड बुक पढ़ता हूँ। ये सब पढ़ने के बाद एक बार नोट्स बनाता हूँ सारे, वो नोट्स के अकॉर्डिंग मैं वीडियो बनाता हूँ और फिर नोट्स को थोड़ा कम कर देता हूँ जिससे आपको सिर्फ अच्छे से कंटेंट मिल जाए, ठीक है। और ये वीडियो आपके सामने आ जाती है, फिर नोट्स को अच्छी हैंड राइटिंग में कन्वर्ट करा के फिर एप्लीकेशन पे अपलोड करता हूँ। तो इतना करता हूँ एक वीडियो के लिए, इसलिए बहुत टाइम लगता है। तो नीट पीजी की तैयारी नहीं होती, सब बहुत डिले हो जाता है। और इतना सिर्फ पाँच वीडियो के लिए करता तो ठीक है, पर मैं सारा पढ़ाऊंगा आप लोगों को, ओके। तो टेंशन मत लो, मैं कहीं जा नहीं रहा। अ, वो बात ठीक है, पापा मम्मी सपोर्ट नहीं कर रहे तो कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल कर देंगे, है ना। आप लोग हो ना, भले पाँच से दस देख रहे हो, मुझे मालूम है आप लोग शेयर नहीं करोगे, मैं ताना नहीं मार रहा, एक नॉर्मल बात बता रहा हूँ, एक बेसिक साइकोलॉजी है। मैं कोई भी चीज़ का थोड़ा भी प्राइस रख दूंगा तो आप लोगों के ऐसे अ, करके बोल सर ये क्या है, भले आप वहाँ पे सत्ताईस हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार कितना भी दे दोगे, पर बंदा कुछ रख लेना तो ऐसा होगा भाई साहब यार छोड़ो यार कहीं और से पढ़ते। नॉर्मल दुनिया ही ऐसे चलती है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अ, मैं अपना काम करूँगा, भले ही दस की जगह कल को एक बच्चा भी पढ़े, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आशीष तो अपने पैशन के लिए पढ़ा रहा है ना, मैंने कौन सा यहाँ से कमाना है, ठीक है। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।